हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास बीएससी सेकंड सेमेस्टर की केमिस्ट्री, जिसमें हमारे पास चल रहा है हमारा यूनिट नंबर वन, जिसका नाम है केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। और पहले यूनिट का ये लेक्चर नंबर छः है। इससे पहले पाँच लेक्चर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। यदि आप क्लास अलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो या आप बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में हो या बीएससी सेकंड सेमेस्टर में हो और आपको अपना केमिस्ट्री का सिलेबस कंप्लीट करना है तो आप चैनल में जाकर प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो। आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा क्लास अलेवेंथ, ट्वेल्थ और बीएससी फर्स्ट सेम और बीएससी सेकंड सेम का। और पूरे सिलेबस को आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हो और सुंदर से नोट्स भी अपने बना सकते हो साथ के साथ। इसलिए आपको प्लेलिस्ट को फॉलो करना चाहिए यदि आपको अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, चाहे आप अलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में हो या बीएससी सेकंड सेमेस्टर में हो। बीएससी के अगले सेमेस्टर्स का कोर्स भी हम इसके कंप्लीट होने के बाद स्टार्ट कर देंगे, पर अभी हमारे पास बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर का पूरा सिलेबस है और बीएससी सेकंड सेमेस्टर के सिलेबस पर हम काम कर रहे हैं फिलहाल। यदि आप क्लास नाइन्थ में हो या क्लास टेंथ में हो और आपको अपना साइंस का पूरा सिलेबस पढ़ना है तो भी आप प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो। क्लास नाइन्थ की साइंस की प्लेलिस्ट है और क्लास टेंथ की साइंस की प्लेलिस्ट है। ठीक है, साइंस में आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट को कवर किया गया है। तो ये हमारे पास यूनिट नंबर फर्स्ट का छठा लेक्चर है। हमें सीखना है aldose को ketose में किस प्रकार कन्वर्ट करते हैं। aldose का एग्जाम्पल हम ले सकते हैं glucose. glucose को fructose में किस प्रकार कन्वर्ट करते हैं। तो आप aldose को ketose में चेंज करने के लिए यदि एग्जाम में आता है तब भी यही आंसर लिखोगे, और glucose को fructose में चेंज करने के लिए यदि कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तब भी सेम आंसर लिखोगे। ये दोनों क्वेश्चन जो है बिल्कुल सेम है और इसमें जो है आपको सेम ही आंसर लिखना है बिल्कुल। तो हेडिंग लगाते हैं conversion of aldose into ketose. Heading लगाते हैं conversion, conversion of aldose into conversion of aldose into ketose, या फिर आप लिख सकते हो conversion of glucose into fructose. Glucose को fructose में किस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, या हम aldose को ketose में किस तरीके से चेंज कर सकते हैं, ये कन्वर्ज एग्जाम एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कन्वर्जन। इसके ऊपर आप इंपॉर्टेंट का निशान जरूर लगा लेना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाने के इसके चांस हैं। तो आपके पास कोई aldose है, आपके पास कोई aldose है, aldose में जैसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं glucose, ये कोई aldose है और इस aldose को हमें कन्वर्ट करना है किसमें, हमें कन्वर्ट करना है ketose में। aldose को कन्वर्ट करना है किसमें, ketose में। तो aldose को यदि आप ketose में कन्वर्ट करना चाहते हो, ketose में, या फिर ketose का एग्जांपल हम ले सकते हैं fructose, जैसे हम glucose को fructose में चेंज करना चाहते हैं। और एक खासियत है कि जब आप aldose को ketose में यहाँ चेंज कर रहे हो तो कार्बन परमाणुओं की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो हम यहाँ लिखेंगे with with same number of carbon atoms, यानी कार्बन परमाणुओं की संख्या यदि इधर छः थी, जैसे glucose में छः कार्बन एटम होते हैं, तो इधर ketose जो बनेगा जैसे fructose, उसमें भी छः ही कार्बन एटम होते हैं। तो ये जो मेथड हम यहाँ डिस्कस करने जा रहे हैं, इसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम्स में कोई भी चेंज नहीं आएगा, कार्बन परमाणुओं की संख्या ना तो बढ़ेगी ना तो घटेगी। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला स्टेप है कि हमें रिएक्शन करना है फिनाइल हाइड्रेजीन के साथ। पहले स्टेप में फिनाइल ग्रुप है सी सिक्स एच फाइव और इसके आगे जुड़ा हुआ है एन एच और एन एच के आगे जुड़ा हुआ है एन एच टू। तो पहले स्टेप में तो इसके साथ रिएक्शन करनी है, इसे हम कहते हैं इसे हम कहते हैं फिनाइल हाइड्रेजीन। तो पहला स्टेप तो यह है कि हमें फिनाइल हाइड्रेजीन के साथ रिएक्शन करनी है aldose की। उसके बाद हमें दूसरे स्टेप में करना है हाइड्रोलाइसिस। दूसरे स्टेप में हमें हाइड्रोलाइसिस यानी जल अपघटन करना है एसिडिक मीडियम में। कोई सा भी एसिड इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे एच सी एल या एच टू एस ओ फोर। तो यहाँ हम लिख देते हैं दूसरा स्टेप है हमारा हाइड्रोलाइसिस यानी जल अपघटन, दूसरा स्टेप ये है। उसके बाद तीसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे। तीसरे स्टेप में हम करेंगे रिडक्शन, और जिंक और जिंक के साथ होना चाहिए आपका acetic acid C S three C double O H या ए सी ओ एच भी लिख सकते हो। तो ये तीसरा स्टेप है हमारा रिडक्शन का।
इन तीन स्टेप को ही आपको फॉलो करना है, तीन स्टेप को फॉलो करना है सिर्फ। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, वन बाई वन इन तीनों स्टेप को हम फॉलो करेंगे। ले लिया स्क्रीनशॉट? ठीक है, देखो अब जरा, अब ध्यान से समझना। सबसे पहले लेते हैं एक aldose यानी glucose ले लेते हैं हम। यह हमारे पास aldose है C H O C H O H C H O H का होल थ्राइस और C H two O H. ये हमारे पास है कोई aldose, और aldose में भी हमने लिया है glucose लिया है। ठीक है, सबसे पहला स्टेप था कि आपको रिएक्शन करनी थी फिनाइल हाइड्रेजीन की। यह है हमारा phenyl hydrazine C six H five N H N H two. तो फिनाइल हाइड्रेजीन का रिएक्शन करना है, एरो के ऊपर लिख देते हैं हम C six H five N H N H two. ठीक है, और ये आपको अधिकता में लेना है, एक्सेस में। फिनाइल हाइड्रेजीन की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए। क्लियर है बात? नीचे नाम लिख देते हैं फिनाइल हाइड्रेजीन, फिनाइल हाइड्रे कह दो या हाइड्रा कह दो, एक ही बात है, फिनाइल हाइड्रेजीन या फिनाइल हाइड्राजीन। यहाँ से क्या होगा, यहाँ से तो निकलेगा ये O, और यहाँ से ये एच ओ एच निकलेगा, और यहाँ से निकलेगा ये एच टू। ठीक है, तो हमारे पास इस सी एच के आगे जुड़ेगा N N H C six H five, और इस कार्बन के आगे भी जुड़ेगा N N H C six H five. तो हमारे पास ऊपर जो है वो सी एच है, और सी एच के आगे डबल बॉन्ड से जुड़ जाएगा, क्या जुड़ेगा, N N H C six H five, N N H और बेंजीन रिंग यानी phenyl group C six H five, single bond. नीचे क्या बचा है, सी, और सी के आगे भी डबल बॉन्ड से यही ग्रुप जुड़ेगा, N N H C six H five. उसके बाद सिंगल बॉन्ड, बाकी सब जो का त्यों है। ये सी एच ओ एच का whole thrice, single bond C H two O H.
तो ये जो प्रोडक्ट आपके सामने बना है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, इसका नाम आपको ध्यान रखना है। इसे हम कहते हैं ओसाजोन। क्या कहते हैं? ओसाजोन कहते हैं इसे। O S A osa Z O N E, osazone. और ये पर्टिकुलर ओसाजोन aldose का, aldose के ऊपर जब भी हम एक्सेस में यानी अधिकता में फिनाइल हाइड्रेजीन का रिएक्शन कराते हैं तो हमें ओसाजोन मिलता है। और यदि aldose हमारे पास glucose है तो इस बार जो हमें ओसाजोन मिला है उसे हम कहते हैं ग्लूकोसाजोन। क्या कहते हैं? ग्लूकोसाजोन। आप इस ओसाजोन को ग्लूकोसाजोन कह सकते हो क्योंकि ये ओसाजोन आपको glucose से प्राप्त हुआ है इसलिए। ठीक है, पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। दूसरे स्टेप में हमें क्या करना था? हाइड्रोलाइसिस करना था एसिडिक मीडियम में। हाइड्रोलाइसिस करना था एसिडिक मीडियम में। तो यहाँ हम लिख देते हैं, यहाँ लिख देते हैं H two O oblique H positive, यानी एसिडिक मीडियम में, और हम कर रहे हैं हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस हम कर रहे हैं हाइड्रोलाइसिस। तो हाइड्रोलाइसिस करने से क्या होगा कि हमारे पास जो है ना, हाइड्रोलाइसिस करने से क्या होगा, देखो ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा, इधर O जुड़ेगा और इधर दोनों H जुड़ेंगे, और ऐसा ही यहाँ होगा, डबल बॉन्ड टूट जाएगा, इधर O जुड़ेगा और इधर जुड़ेंगे दोनों H। समझ रहे हैं ना आप? इधर O जुड़ेगा और उधर दोनों H जुड़ेंगे। ये बात आपकी समझ में आनी बहुत ज़रूरी है। एक बार दोबारा समझा रहा मैं आपको, जब आप क्लास ट्वेल्थ में थे तो इस बात को आपको सिखाया गया था, जब आप क्लास ट्वेल्थ में थे तो इस बात को आपको सिखाया गया था कि जब हम जल अपघटन करते हैं अम्लीय माध्यम में, यानी H two S O four या एच सी एल की प्रेजेंस में, तो ये डबल बॉन्ड टूट जाता है, एक तरफ ऑक्सीजन जुड़ता है और दोनों हाइड्रोजन एक साथ दूसरी तरफ जुड़ते हैं। ऐसा ही यहाँ होगा, इधर ऑक्सीजन जुड़ेगा और दोनों हाइड्रोजन इस तरफ जुड़ेंगे। देखो समझ में आ रही क्या बात आपके? यानी C six H five N H N H two जो का त्यों निकल जाएगा। यहाँ माइनस करके आप लिख सकते हो। वैसे आपको जो है ना मेन प्रोडक्ट लिखने की आवश्यकता है, साइड प्रोडक्ट को लिखने की आवश्यकता नहीं होती। मेन प्रोडक्ट ऊपर सी एच ओ आया और यहाँ आया सी ओ, ऊपर आया सी एच ओ और यहाँ आया हमारे पास सी ओ। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं, ऊपर तो आया सी एच ओ और यहाँ आया आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ। उसके बाद बाकी सब जो कहते हुए हैं, यह है सी एच ओ एच का whole thrice, और नीचे है आपका, नीचे है C H two O H. ये सब ज्यों का त्यों है, बिल्कुल एज इट इज है जैसा था, सिर्फ ऊपर के दो कार्बन में चेंज आया है। और ये था आपके पास ओसाजोन। ओसाजोन से जो ये प्रोडक्ट बना इसे कहते हैं ओसोन। क्या कहते हैं? Ozone, O S O N E, ozone. और ये ग्लूकोसाजोन से बनने वाला जो ओसोन होता है उसका नाम होता है ग्लूकोसोन। क्या होता है? ग्लूकोसोन, ग्लूकोसोन। ये नाम थोड़े से याद रखना आप बस, ठीक है। कितने स्टेप हुए? दो स्टेप हो गए। दो स्टेप के बाद जो थर्ड स्टेप है वो रिडक्शन का है। देखो थर्ड स्टेप है जिंक एसिटिक एसिड की हेल्प से हमें रिडक्शन करना है। तो हम अगले स्टेप में लिखेंगे कि हमारे पास जिंक है और एसिटिक एसिड है C S three C double O H, और हमें करना है रिडक्शन। क्या करना है? रिडक्शन करना है। तो जब हम रिडक्शन करेंगे यानी अपचयन करेंगे तो अपचयन में क्या होगा, ध्यान से देखना बिल्कुल क्या होगा। अपचयन में ये होगा कि जो सी एच ओ का डबल बॉन्ड में जो पाई बॉन्ड है वो टूट जाएगा और एक एच तो जुड़ेगा इधर और एक एच जुड़ेगा इधर, ठीक है। क्योंकि आपको पता है जब भी हम रिडक्शन करते हैं तो हमें पता है नेसेंट हाइड्रोजन हमारे पास होंगी, यानी नवजात हाइड्रोजन होंगी ना हमारे पास। तो नवजात हाइड्रोजन यहाँ इस बॉन्ड को तोड़ेंगी, एक एच इधर एक एच इधर, तो ये बनेगा C H two O H. क्या बनेगा? C H two O H. तो ये बन जाएगा हमारे पास C H two O H, और उसके बाद क्या है सी ओ, उसके बाद है हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ, और उसके बाद सब जो का तो है C H O H whole thrice C H two O H, फिर है C H O H whole thrice, और उसके बाद है आपका सी एच टू ओ एच। तो ये हमारे पास पहले aldose था, अब हमें प्राप्त हो गया है ketose. देखो कीटोन ग्रुप है ना, उसमें सी ओ दूसरे कार्बन पर, तो यह है ketose. और ketose में भी glucose से प्राप्त होने वाले जो ketose है वो है fructose. क्या है? fructose. क्या है बेटे? fructose. एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा मेथड और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल आना चाहिए। हमने पढ़ा है conversion of aldose into ketose या conversion of glucose into fructose. Aldose को ketose में कैसे चेंज करेंगे with same number of carbon atoms, या glucose को fructose में कैसे चेंज करेंगे। इसमें तीन स्टेप है। पहला स्टेप है फिनाइल हाइड्रोजन से रिएक्शन, दूसरा स्टेप है हाइड्रोलाइसिस एसिडिक मीडियम में, और तीसरा स्टेप है रिडक्शन जिंक और एसिटिक एसिड से। ये तीनों स्टेप हमने फॉलो किए हैं। उम्मीद है आज का लेक्चर आपके समझ में आया होगा, आसानी से आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में अटेम्प्ट करके आ सकते हो, ऐसी उम्मीद है। यदि वास्तविकता में आज का लेक्चर आपके समझ में आया है तो वीडियो लेक्चर को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तो thank you very much for watching this lecture. Okay, bye.